फाइनली दोस्तों हम पहुंच चुके हैं हरकट्टा मोड़। तो मैंने चलना स्टार्ट किया था गोड़ियारी नदी से और हरकट्टा पहुंच गए।
तो दोस्तों अभी हम गोड़ियारी नदी से चलना प्रारंभ किए हैं। बेसिकली मैंने आपको पहले दिखाया था गोड़ियारी नदी की किस प्रकार की स्थिति थी। अब आगे अगर आप यहाँ पे देखें कांवरिया पथ वैसे सावन में तो बहुत अच्छे रहते हैं और मैं भी बहुत दिनों के बाद यहाँ पे आया हूँ, तो एक अलग सा मतलब कि एक्सपीरियंस हो रहा है और एक महसूस जो हम लोग करते हैं सावन के माह में, उसके बाद बहुत दिन के बाद छूट जाती है, वो जो यादें रहती है ना वो हमारा हमेशा जुड़े हुए रहता है। तो कभी-कभी मन करता है कि अभी की स्थिति क्या है, वो चीज़ जानने की भी कोशिश मतलब कि एक इच्छुक रहता है। तो इसी चीज़ को लेके मैं भी सोचा कि अगर मेरे अंदर ऐसा अगर लग रहा है जो कि मैं इतना काफ़ी नज़दीक होते हुए हूँ, तो शायद आप लोग को भी लगता हो कि जिस रास्ते से हम चल रहे थे और आए थे सुल्तानगंज से बाबा बैद्यनाथ धाम, उसकी अभी उस राह की स्थिति क्या है और कैसा अभी का नज़ारा रहता है। तो वही चीज़ मैं प्रयास किया हूँ को आपको दिखाने का। तो वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और लाइक कीजिएगा तो मैं लगातार आप लोगों को दिखाता ही रहूँगा और इस प्रकार से प्यार मिलेगा तो एक मैं सेल्फ में मोटिवेट हो जाऊँगा ताकि मैं लगातार आपको दिखाता हूँ रहूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया ये जो है मेरा गोड़ियारी कहलाता है, ये गांव जो है गोड़ियारी है। आपको पता है कि इस जगह भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहता है। यहाँ पे अगर आप दाहिने साइड में अगर देखेंगे एक मतलब कि धर्मशाला रहता है, ठीक है। तो वो अभी मैं कभी-कभी दिखाऊंगा आपको धर्मशाला कैसा है और क्या-क्या व्यवस्था रहता है। अभी भी अगर कोई आते हैं, अभी भी बहुत सारे कांवरिया आते हैं, अगर उनसे मुलाकात होती तो मैं ज़रूर आपको मुलाकात कराऊंगा और उनसे जानेंगे कि इतनी ठंड में भी अगर वो आ रहे हैं तो उनको इस रास्ते में क्या-क्या समस्याओं का सामना करना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं और हम आपको दिखाते हैं, लगातार आप बने रहिएगा। तो ये देख सकते हैं अभी जो है गोड़ियारी से हम लोग बहुत आगे आ चुके हैं, लगभग हाफ किलोमीटर के आसपास। और यहाँ पे आपको एक पता है कि एक हम लोग को कुछ ही दूर चलने के बाद एक आश्रम मिलेगा जो कि बहुत ही सालों वर्ष वो आश्रम चलता ही रहता है। साल भर भी आप वहाँ पे आएंगे तो आपको हर सुविधाएं मिलेंगे, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं होने वाला। और भी बहुत सारे ऐसे भी आश्रम बोल सकते हैं, धर्मशाला है जो कि बारह मास वो सेवाएं देते हैं। बहुत सारे ऐसे हैं जो कि सिर्फ सावन भर ही सेवा देते हैं, तो उसकी बात नहीं करते हैं। लेकिन अभी जो हम आपको दिखाने वाले हैं वो हमेशा बारह मास चलता है। तो अभी तो हम गोड़ियारी गांव ही क्रॉस कर रहे हैं। अब ये देख सकते हैं ये जो गांव है, ये मंदिर आपको पता होगा कि यहाँ पे टर्निंग पॉइंट होता है। इस जगह एक मंदिर है, यहाँ पे भी बहुत सारे रुकते हैं।
और यहाँ से हम लोग सीधे जाएंगे। अभी पथ वगैरह जो है ना, अभी भी अगर कोई कांवरिया आते हैं ना, उसको किसी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला है। ऐसा नहीं कि पूरी अच्छी मतलब पूरा जर्जर हो गया है, ऐसा नहीं है, बहुत अच्छा है। देख सकते हैं यहाँ पे एक बिल्ली पार हो गया, तो हम यहाँ पे थोड़ा देर रुकेंगे, फिर उसके बाद चलेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग आगे चलते हैं। बेसिकली देखिए मैं लगातार जो है बहुत सारे वीडियो बनाता हूँ, लेकिन पिछले वर्ष की तुलना में मैंने आपको दिखाया था कि रास्ते की जो स्थिति थी कैसी हो जाती है सावन के बाद, लेकिन अभी जो है ना, अभी भी बहुत बेहतर है। अभी भी अगर कोई कांवरिया आते हैं उसको तकलीफ़ जो है ना नहीं होगा, क्योंकि कंकड़ वगैरह जब ज़्यादा बड़ा बड़ा रहता है तो वो चुभता था पैर में। लेकिन अभी जो ये गिराया हुआ बालू अभी अच्छी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है, देख सकते हैं आराम से इसमें चल सकता है और उतनी भीड़ भाड़ भी नहीं रहता है। तो एक दो कांवरिया आते हैं तो उसके लिए काफ़ी मात्रा में अच्छा है, मतलब कि बालू बहुत पर्याप्त मात्रा में, उसको किसी तरह का पाँव में चुभेगा भी नहीं। और रही बात होटल वगैरह का, मैं बता दूं कि यहाँ पे जितने भी ग्रामीण लोग हैं जो आपको देखने को मिलेंगे, अगर आप खाने पीने के अगर बोलेंगे कि हमको बना दीजिए तो वो बना देंगे, एकदम बहुत ही आपको मतलब कि सपोर्टिव रहते हैं, आपको सपोर्ट करेंगे, किसी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला है कहीं पे भी, ठीक है। तो और भी जैसे मैं अपने एक्सपीरियंस के बारे में बता रहा हूँ, और ऐसे भी अगर कोई बम आते उनसे भी मैं आपको बात बात कराऊंगा तो आपको पता चलेगा। जिस आश्रम के बारे में मैं बात कर रहा था, ये देख सकते हैं ये आश्रम है यहाँ पे, ये आश्रम बहुत वेल है और साफ़ सुथरा काफ़ी रहता है और यहाँ पे भी आप रुक सकते हैं, ठहर सकते हैं। ये बारह मास जो है चलता है। तो यहाँ पे तो देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पे है। हमेशा जो है यहाँ पे आपको मिलेगा आनंद आश्रम इसका नाम है। यहाँ पे भी आप रुक सकते हैं, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं होगा। इस प्रकार से और भी आगे बहुत सारा आपको आश्रम मिलेगा, जो कि एक और है हमारा आगे मिथिला, वहाँ पे भी आपको सेवाएं मिलेगा, एकदम कोई दिक्कत नहीं है। और रास्ता तो अभी भी बहुत ही अच्छा है। और जो जो जिनको जिनको लगता है कि रास्ता मुझे दिखाना चाहिए इस प्रकार से कमेंट ज़रूर कीजिएगा, तब मैं ही बनाऊंगा। कि ऐसे नहीं कि अगर आपको पसंद नहीं है और मैं बना रहा हूँ तो इसमें क्योंकि खर्च भी लगता है कि वहाँ पे जाना आना तो बेकार का नहीं। जो चीज़ आप देखना चाहते हैं वो चीज़ हमें बताइएगा, मैं कोशिश करूँगा कि वो आपको दिखाने का प्रयास करूँ, ठीक है। तो रास्ता बहुत अच्छा है और ये मैं काफ़ी ठंड में सवेरे सवेरे कवर करता हूँ, इस वजह से ये जो होता है ना थोड़ा सा आपको उतना लाइटिंग नहीं मिल पाता है, क्योंकि आपको पता है कि अभी ठंड का जो माहौल है इतना कोहरा बना हुआ रहता है, तो संभव नहीं हो पाता है कि मैं आपको ज़्यादा लाइटिंग करूँ, ब्राइटनेस बढ़ाऊँगा तो शायद में भी हो सकता है कि <clears throat> ज़्यादा अच्छी तरीके से नहीं दिखे। जो नेचुरल है मैं इसमें किसी प्रकार से एडिटिंग कुछ नहीं करता हूँ, जो नेचुरल है मैं वो वैसा ही डालता हूँ, ठीक है।
क्योंकि मैं आपको रियलिटी दिखाना चाहता हूँ कि कैसी है। और प्रत्येक दिन मैं कोशिश करता हूँ कि आपको एक एक वीडियो देता रहूँ, बस आप लोगों का प्यार मिलता रहे तो ऐसे ही मैं आपको वीडियो डालता रहूँगा और दिखाता रहूँगा। एकदम यादें जो है ना ताज़े हो जाएंगे। और मैं ही, मैं भी खुद चाहता हूँ कि ये वीडियो मैं दिखाऊँ और मैं भी देखूँ कि कैसा रास्ता रहता और यहाँ पे आते हैं तो एक अलग सा सुकून मिलता है। बशर्ते मैं पहले नहीं आ पा रहा था क्योंकि समय की थोड़ी सी पाबंदी था, अभी भी है, लेकिन फिर भी आप लोगों का बहुत सारा कॉल आते हैं कि आ, अभी भाई दिखाइए दिखाइए कुछ कुछ जो कम से कम एक आध दो वीडियो दिखाइए। इसलिए मैं सोचा हूँ कि चलिए जब आप लोग देखना पसंद करते हैं तो मेरा कर्तव्य है कि आप लोग लोगों ने इतना प्यार दिया है तो लगातार दिखाऊँ हूँ। तो मैंने प्रयास किया हूँ कि आपको दिखाता रहूँ। तो ये जो है हम लोग लगभग गोड़ियारी नदी से दो किलोमीटर का सफ़र कवर कर रहा हूँ, जो कि हरकट्टा मोड़ तक आएंगे तो दो किलोमीटर पूरा कवर हो जाता है। और सावन में यही दो किलोमीटर काफ़ी मायने रहता है हर कांवरिया भाइयों के लिए, क्योंकि पैदल यात्रा करके चलना और एक थकान सा रहता बहुत ज़्यादा, तो इसलिए आ, ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है उस समय का। तो ये था हमारा यहाँ का, कैसा लगा वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।
फाइनली दोस्तों हम पहुँच चुके हैं हरकट्टा मोड़। तो मैंने चलना स्टार्ट किया था गोड़ियारी नदी से और हरकट्टा पहुंच गए। तो अब अभी हम ये लगभग गोड़ियारी से यहाँ तक सभी को पता है कि दो ढाई किलोमीटर पड़ता है। यहाँ से अगर देखा जाए दो किलोमीटर गोड़ियारी नदी पड़ता है, तो गोड़ियारी नदी से यहाँ तक दो किलोमीटर है। और आपको तो रास्ता में दिखाया है कि अभी जो है किसी तरह का कोई तैयारी नहीं चल रहा है। और ढाई दिन का जो मेला लगने वाला है चौदह फरवरी, ठीक है, तो उसमें हम आपको दिखाएंगे कि अभी भी बहुत सारे कवरिया चल रहे हैं, रास्ते में से मिलेंगे तो मैं उनसे बात करूंगा। तो अगला एपिसोड जो है मैं आपको नेक्स्ट दिखाता हूं। तो तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हर हर महादेव।